नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस चैनल Astro Sach पर। नमक के डब्बे में डाल दो ये चीज, चारों दिशाओं से आएगा पैसा। दोस्तों आज हम आपके साथ बहुत सारी बातें शेयर करेंगे, चाहे आपके घर में परेशानी हो, ग्रह क्लेश हो या धन संबंधित मुश्किलें हो, हर चीजों से, हर तंगी से बाहर निकलने के लिए नमक का एक खास प्रयोग जो आपके जीवन की हर परेशानियों को तुरंत दूर करेगा। तो चलिए जानते हैं, आज बहुत सिंपल प्रयोग है। एक बात हमेशा याद रखिए दोस्तों, शनिवार के दिन जब भी घर की सफाई लगवाते हैं, पोछा लगवाते हैं, यहाँ तक कि अगर घर या बाहर धुलवा भी रहे हैं तो भी पानी में नमक जरूर डालें, नहीं तो ज्यादा नहीं, कम से कम एक चुटकी नमक, क्योंकि नमक नकारात्मक चीजों को सोख लेता है और वहां की जो वातावरण होता है वह पॉजिटिविटी से भर जाती है, यानी कि एकदम से सकारात्मक ऊर्जा भर जाती है। तो नमक डली वाला भी यूज कर सकते हैं या फिर पाउडर वाला भी, आप नमक जो भी आपके पास संभव हो यूज कर सकते हैं, दोनों दल वाला भी और पाउडर वाला भी। कभी कभी क्या होता है कि घर में बहुत सारी परेशानियां होती हैं, जीवन साथी के साथ आपका नहीं बनते हैं, लड़ाई झगड़े होते रहते हैं, तब ऐसे में नमक का एक छोटा सा प्रयोग करें। अगर शनिवार के दिन करें तो गृह कलेश समाप्त हो जाता है। क्या करेंगे आप, खड़ा वाला नमक यानी कि डली वाला नमक का एक टुकड़ा ले आइए, किसी भी कांच की कटोरी या फिर ग्लास में रखकर, याद रखिए उसको कवर नहीं करना है, यानी कि बंद नहीं करना है, खुला ही रहने देना है। रखकर आप अपने बेडरूम में कहीं पर भी कोने में रख दें। एक महीने के बाद इसको हटाकर पुराना वाला जो है इसको आप किसी टॉयलेट बैगाराह में डाल दें या फिर किसी गमले में डाल दें, पानी में डाल दें, लेकिन इसको जमीन पर मत फेंके और फिर आप नया टुकड़ा वहां पर रख दें। ध्यान रखिए कहीं जमीन पर नहीं फेंकना है, पानी पर फेंक दें तो वह घुल जाएगा, आप लोगों के बीच लड़ाई झगड़े होना बंद हो जाएंगे, ग्रह कलेश समाप्त हो जाएगा। बहुत सिंपल है नमक का प्रयोग। अब आप चाहते हैं कि घर में जो शत्रु विरोधी हैं, वह जो लोग आपको आपको पसंद नहीं हैं, कोशिश हमेशा ही करें कि ऐसे लोगों का नमक मत खाइए और कोशिश करें कि ऐसे लोगों के संपर्क में भी कम रहेगा, क्योंकि सिर्फ नकारात्मक चीजें हैं आपके साथ आएंगे और अच्छी की नहीं आएंगी। तो आप चाहते कि घर में खूब पैसा भी बचे, खूब तरक्की हो, खूब ज्यादा पैसा टीके, तब एक छोटा सा प्रयोग आप पैसा के लिए भी कर सकते हैं। क्या करेंगे के गिलास में पानी भर लें, तीन भाग भले ही एक भाग खाली रहने दें। अब उसमें एक चम्मच नमक डाल दें और अपने घर के दक्षिण पश्चिम कोने में इस ग्लास को रख दें। संभव हो तो इस ब्लास्ट में लाल रंग का कलर कर दे या फिर लाल रंग का धागा बांधे। हर एक महीने के बाद पानी को बदलते रहे, पुराना वाला पानी को पौधे में डाल दें और फिर एक नया पानी चाहें तो इसमें आप डाल दें, क्योंकि गर्मियों का मौसम भी है तो पानी सूख जाएगा। थोड़ा पानी और उसमें आप ऊपर से डाल सकते हैं।
अगर बीमारी लंबे समय से आपका पीछा नहीं छोड़ रही है या फिर आपके घर में कोई लंबे समय से बीमार है, तब शनिवार के दिन आप बीमारियों से मुक्ति पाने के लिए एक छोटा सा प्रयोग किया जाता है। नमक का जो व्यक्ति बीमार हैं, उनके बेड के नीचे सिरहाने में यानी कि जिधर उनका असर रहता है, उनके ठीक उसी के नीचे बेड के नीचे एक कांच की कटोरी में नमक रख दें। याद रखें, कांच में ही रखिएगा, कागज में मत रखिएगा, नहीं तो वह उसमें खुल जाएगा, फूल जाएगा कागज। तो कांच के बर्तन में नमक रख दे और अगर ज्यादा बीमार है तो सुबह शाम चेंज कर दें। जैसे सुबह में रखा है, इसको आप टॉयलेट वगैरह में आप डाल सकते हैं या फिर किसी पानी में डाल दें इसको, फिर आप दो बारह रख सकते हैं। सुबह शाम को चेंज करते रहें। अगर कम बीमार है तो सिर्फ एक ही बार करें या फिर शाम को करें, यानी एक बार करना है। और ज्यादा बीमार है तो सुबह शाम चेंज करते रहे। अगर यह प्रयोग आप कर लेते हैं तो उनके स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों से आप बचे रहेंगे, वह भी बचेंगे, उनके स्वास्थ्य में दिक्कतें नहीं आएगी और आप भी बचे रहेंगे। तो यहाँ पर नमक बहुत ही मायने रखता है, यानी कि पुराना वाला नमक आपको फेंक देना है और नया नमक आपको रख देना है, तो उनके स्वास्थ्य में धीरे धीरे सुधार होने लगेगा। एक बात हमेशा ही याद रखिएगा, शनिवार के दिन नमक नहीं खरीदना चाहिए। किसी को भी आप हाथों हाथ नमक भी नहीं देना चाहिए। किसी को शनिवार के दिन नमक न तो दें, अगर कोई मांगने आता है तो नहीं खरीदे, लेकिन हाथों हाथ मतलब अपने हाथ से टच करके, किसी के हाथों में टच करके आप बिल्कुल भी नमक न दें। ध्यान रखें, इससे लड़ाई झगड़े और द्वेष बढ़ता है, यानी सामने वाले से आपके संबंध बिगड़ जाते हैं। यदि आप नमक देते हैं हैं तो आपके संबंध बिगड़ते हैं, लड़ाई झगड़े होते हैं। अब कई बार क्या होता है, घर में वास्तु दोष होता है, जिसके कारण बहुत सारी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। उन तमाम मुश्किलों को समाप्त करने के लिए एक छोटा सा प्रयोग करें। छोटी सी कांच की एक कटोरी ले लें, उसमें थोड़ा सा नमक ले लें, यानी कि आप खड़ा नमक लिए आप डली वाला नमक भी रख सकते हैं और पाउडर वाला भी आप नमक रख सकते हैं। इसके साथ ही साथ यह टॉयलेट में कहीं पर भी आप इसे रख दें। हर महीने इस कटोरी वाले नमक को चेंज करें। ऐसा करने से घर का जो वास्तु दोष बहुत हद तक समाप्त हो जाता है। कई बार क्या होता है कि आप भोजन करते समय दाल सब्जी को यानी चखते हैं, नमक कैसा है, मिर्च कैसी है। देखिए, एक तो चखना नहीं चाहिए, दूसरा कभी भी अगर खाने में कम हो जाए नमक तो सफेद नमक लेकर मत खाइएगा। जब भी लेना है तो सेंधा नमक या फिर आप काला नमक का प्रयोग कर सकते हैं।
ऐसा करने से शनि चंद्र मंगल का दुष्प्रभाव आपके ऊपर हावी नहीं होता है। इस बात को हमेशा ही आप ध्यान रखें। कई बार आपको नौकरी व्यापार में आपका नहीं चलता अच्छे से, कई बार आपको रोजगार में परेशानियां होती हैं, नौकरी छूट जाती है, व्यापार में तंगी की हालात यानी कि व्यापार बंद पड़ा रहता है, तब ऐसे में एक छोटा सा प्रयोग आप करें, कोई भी शनिवार करें, इस शनिवार आप कर सकते हैं। इस शनिवार जरूर करके देख लें। एक बार क्या करेंगे कि एक लाल रंग का कपड़ा ले लें। अब इस कपड़े में डली वाला नमक का टुकड़ा रखकर इसको बांधकर अपने व्यापार स्थल के बाहर बांध दें, गेट में या फिर आप अपने घर के बाहर भी बांध सकते हैं। ऐसा करने से नकारात्मक ऊर्जा समाप्त हो जाएगी और किसी भी तरह का कोई भी दोष नहीं लगेगा। नमक के उपयोग से राहु केतु के अशुभ प्रभाव भी नष्ट हो जाते हैं हमेशा के लिए। अगर ठीक से उपयोग करें तो जीवन में सुख शांति समृद्धि बढ़ती है, सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। तो लाल कपड़े में जब भी डली वाला नमक आप घर के मुख्य दरवाजे पर बांधेंगे या फिर ऑफिस के दरवाजे पर बांध सकते हैं। याद रखना, यहाँ आप बाहर की तरफ भी बांध सकते हैं। कई बार क्या होता है कि आपके घर में छोटे-छोटे बच्चे हैं, उनको जल्दी-जल्दी नजर लग जाती है या फिर बच्चों को नींद नहीं आती है, तो कम से कम आप क्या करेंगे, रात में उनको सुलाने के पहले, वैसे तो यह प्रयोग बड़े लोग भी कर सकते हैं अच्छी नींद लेने के लिए, तो आप राहु केतु के दुष्प्रभावों से बचने के लिए गुनगुने पानी में थोड़ा सा एक चुटकी नमक डालकर हाथ पैर धोकर पोंछ लें, फिर सो जाएं। ऐसा करने से अच्छी नींद भी आती है और जल्दी से नजर भी नहीं लगता। देखिए, नमक का डिब्बा हर किचन में रहता है, खाने पीने की चीजों में हम उस का इस्तेमाल करते हैं और स्टोर करके रखते हैं। तो नमक के डिब्बे में आप क्या करें, लौंग जरूर डाल दे, दो लौंग डाल दें नमक के डब्बे में, दो लौंग डाल दें नमक के डिब्बे में। दो लौंग डालने से जीवन में सुख शांति वैभव और लक्ष्मी माता जी खिंची चली आती है। अब माता लक्ष्मी जी को प्रसन्न करना है, आपके घर में सदैव धन धान्य में वृद्धि करना है। आपको लगता है कि आपके घर में किसी प्रकार की कोई कमी न हो, जीवन में सुख शांति बनी रहे और महालक्ष्मी जी का आशीर्वाद प्राप्त हो, तो आपको नमक डब्बे में दो लौंग जरूर डाल देना है। वैसे तो चाहिए कि नमक के डिब्बे में आप इलायची भी डाल सकते हैं, लेकिन बहुत परेशानी आ रही है, जीवन में नजर दोष लग जाता है, आए दिन आपके घर में गरीबी का सामना करना पड़ता, तो आप नमक के डब्बे में लाल मिर्च पांच जरूर डाल दें, पड़ा रहने दें, उसका यूज करते रहे, लेकिन उस मैच को पड़े रहने दें या रखें। नमक का डिब्बा कभी खाली मत होने दीजिए, उसको हमेशा आप आधे से ऊपर ही रखिएगा। और नमक के डब्बे में अगर आपके घर में सुख शांति वैभव धन लक्ष्मी चाहिए, महालक्ष्मी जी का वास चाहिए घर में, माता लक्ष्मी जी दोनों हाथों से धन कृपा बरसाई बरकट्ठा गरीबी घर का रास्ता छोड़े और।
अगर आप रोड़पति हैं तो करोड़पति बनने की इच्छा है तो आप क्या करें? महालक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए नमक के डिब्बे में आप क्या करेंगे? नमस्ते, आप थोड़ी सी मिश्री डाल दें और उसमें दो इलायची साथ में डाल दें, यकीनन आपके जीवन की समस्त मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएंगी। याद रखिए, जीवन में आपको किसी भी तरह का धन की समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। दोस्तों, नमक के डिब्बे में ये चीजें जरूर डालना है। क्या क्या डालना है? आप चाहे तो लोग दो डाल सकते हैं, मिश्री डाल सकते हैं, इलायची डाल सकते हैं या फिर आप लाल मिर्ची डाल सकते। नमक के डिब्बे में माता लक्ष्मी दोनों हाथों से कृपा बरसाई की बल्कि चारों दिशाओं से धन की वर्षा होगी और पैसा आएगा। दोस्तों।